हेलो दोस्तों, The Ken India YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम हरियाणा सीईटी पर आई नई अपडेट पर बात करेंगे। आज के न्यूज़पेपर में आई कटिंग से यह जानकारी मिलती है कि ग्रुप सी भर्ती के लिए टेस्ट 21 जून से बार कोड वाला होगा प्रश्न पत्र। पेपर लीक रोकने के लिए फुल प्रूफ प्लान तैयार। इसके अलावा अन्य कटिंग में बताया गया है कि हरियाणा में ग्रुप सी की बत्तीस हजार पदों की भर्ती के लिए होने वाली स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने संभावित शेड्यूल तैयार कर लिया है। 21 जून से 31 जुलाई तक यह परीक्षाएं होंगी। पेपर लीक को रोकने के लिए इस बार एचएसएससी ने फुल प्रूफ प्लान तैयार किया है। पहली बार चार बार कोड वाले प्रश्न पत्र दिए जाएंगे। खास बात यह होगी कि इसमें संबंधित अभ्यर्थियों की हिडन डिटेल होगी और पेपर लीक की संभावना न के बराबर रहेगी। बत्तीस हजार पदों पदे के लिए सामान्य पात्रता परीक्षा सीईटी पास तीन लाख छब्बीस हजार युवाओं ने स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए आवेदन किया हुआ है। आयोग पदों के चार गुणा टॉपर को ही स्क्रीनिंग के लिए बुलाने की तैयारी में है, जबकि अभ्यर्थी सभी को मौका देने पर अड़े हुए हैं। हालांकि अभी तक इस पर अंतिम फैसला नहीं हुआ है। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने परीक्षाएं के लिए पूरी तैयारी कर ली है। आयोग की मंशा है कि सितंबर में चतुर्थ श्रेणी के बारह हजार पदों के लिए सामान्य पात्रता परीक्षा से पहले ग्रुप सी की भर्ती को पूरा कर लिया जाए, ताकि ग्रुप सी की भर्ती से बाहर रहने वाले अभ्यर्थी ग्रुप डी के लिए आवेदन कर सकें। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी ने बताया कि परीक्षाओं के लिए आयोग पूरी तरह से तैयार है। नकल और पेपर लीक लीक रोकने के लिए आयोग ने पुख्ता प्रबंध किए हैं। इस बार चार बार कोड के प्रश्न पत्र दिए जाएंगे। ग्रुप सी के स्क्रीनिंग टेस्ट पर एजी से कानूनी राय लेगा आयोग। तो चलिए दोस्तों, हम आपको पूरी जानकारी को डिटेल से समझाते हैं। ग्रुप सी के बत्तीस हजार पदों पर होने वाली भर्ती प्रक्रिया का स्क्रीनिंग टेस्ट 20 जून के बाद कभी भी हो सकता है। इसके लिए हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग तैयारी कर रहा है। आयोग पदों से चार गुणा युवाओं को स्क्रीनिंग के लिए बुलाएगा। तीन लाख छब्बीस हजार से अधिक युवाओं ने सीईटी की परीक्षा पास की है। आयोग दो से तीन फार्मूलों पर काम कर रहा है। इनमें से जो भी सबसे बेहतर फार्मूला होगा उसे लागू किया जाएगा। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के चेयरमैन भोपाल सिंह खदरी ने बताया कि आयोग ने निर्णय लिया है कि इस पूरी स्क्रीनिंग की प्रक्रिया को लेकर एजी की राय भी ली जाएगी, ताकि बाद में कोई भी भर्ती कोर्ट में चैलेंज न हो। इसके लिए आयोग पहले से तैयारी कर लेगा। पिछले दिनों पंचकूला में आयोजित की गई टीजीटी की परीक्षा के लिए तैंतीस हजार युवाओं ने भाग लिया। इसमें से दो हजार छह सौ पचास ऐसे युवा हैं जिन्होंने परीक्षा में आए सवालों को चैलेंज किया है। युवाओं ने आयोग को संपर्क किया है। सभी सवालों को आयोग ने चीफ एग्जामिनर के पास भेज दिया है। यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें और नई जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।